अब दिखाती हूं आपको डबे लाइन वाइस कितना चार तो सूरज भगवान भी निकल चुके हैं यह तो यह चार डबे चार बना रखें ममी ने और दो डबे कमरे में रखे हुए तो दोस्तों यह देखे हैं हमारे आम हो रुखे थे दसरी आम तो यह पक चुके हैं तो हैलो दोस्तो गुद मॉर्निग एल्कम तो मैं न्यी ब्लॉग मैं अज़ली आपको स्वागत करते हूं अपने यूटूब चैनल अंजबीया कर ब्लॉग में तो हैलो दोस्तों कैसो आप रही expect लोग तो फांश राल को तो अभी थोड़े देर में में और अब को और यहां पर काफ़ी टाइम हो गया था ऐसे मेरे को तो अभी में जा रही हूं फाइनल अपने घर को मिलते हैं भी जाती है तो दोस्तों मैं पहुंच्चू कि अपने सस्राल में तो दूसरे दिन का ब्लॉग एक कि कल साम मैं सूट नहीं कर पाई क्योंकि तो यह दूस तो अभी बज़रे सुपर के साड़े 6 तो मेरी ब्लॉगिंग के स्टार्ड हो रही है अभी यह चलीगी स्कूल की बस हमारे बच्चों की तो दोस्तों अभी हमारे नास्ता वास्ता बन चुका है और हमारे बच्चे स्कूल भी चले गया है तो अभी नहना दोना भी हो गया ह हमारा तो और अभी सूरज भी नहीं आ रखा है है और देखो मौसम कुछ इस तरीकी का हो रख है यहां का तो मौसम दिखाती हूं मैं आपको यहां का अभी सुबह सुबह यह देख सकते हैं पूरी तरह कोहरा ही कोहरा कोहरा ही कोहरा देख सकते हैं तो दोच्टो इस पेड गोदेखे कितना सुन्दा लग रहा है यह तेमिल का पेड़ है यह कितने खूब सूरत जवह है इस पेड़ की तो दोच्टो मैं आपको एक चीज़ दिखांगा हूंगी हमारा जो किला हो रख है केले का पेड़ उसपे कितने सारी केलों देख सकते हैं आप यहां पे तो सूरज भगवान भी निकल चुके हैं यह देखे हमारे घर के सामने से निकलते हैं सीधे किरने हमारे घर के अंदर पड़ती है सूरज की देख सकते हैं अधि हमारा आम का पेड़ सारे आम का में खा ली है तो है लो दोस्तों मैं मिलाओंगे अपनी बुआ से अपको तो यह है मेरी बुआ मेरा और इनका सुसरा लेखी जगए और अभी हम जा रहे हैं घास काटने के लिए तो हेलो दोस्तों यह है हमारे जिठानी जी का लड़का यह गया था अभी स्कूल अभी स्कूल से आई रहा है क्या पढ़ा तुने सरान साज अज क्या पढ़ा तुने अज इसकूल में यह बताएगा यह बहुत ही सरमाता है वसे बता क्या पढ़ा आपने आज क्या पढ़ाए बढ़ा करें जो पर दोस्तों मैं मिला हूंगे अपनी मम्मी से यानि कि अपनी सासुमा साब को दिखाती हूं मैं बलवाती हूं माते हैं ममी कैसा लग रहे हैं इसानीं मरस आपको अब लनना चाहिए मेरे चैनल के बारे में इस मेरे सपोर्ट के लेपकी बनारे मेरे को बोथ अच्छा तो ठीक है ममी को बहुत अच्छा लगा तो आप भी बताना कि आपको कैसा लगा हमारा वीडियो और बताते रहना आगे को सपोर्ट करना तो दोस्ता मिलाओंगे मैं अपनी जठानी जी साब को दिखाती हूं उनको भी मैं तो यह मेरी जठानी जिवनी कि मैं उनको भावी बह दोस्ता देखें ममी ना बना रखा अचार आम का यह देखें रख रही है ममी अभी डब्ब में तो यह देखें तीन डब्ब्ब्बब्ब ना रखें करगे जुक्त है तो अचार बनाया था मामी ने वह डबम ने रख दिखाती हैं अभी दिखाती हूँ आपको डबबे लाइन वाइस कितने अचार भना रखा है हम भी बना रख हम लगंवाद कर क्योंकि किस ने बोल लखा था उनके लिए भी बना रख हैं और हमारे घर तो देख लिया होगा अपने अचार भी तो दोस्तो इस सीजन के लास्ट आम है ये देख सकते हैं आप अब आम खतम हो चुक है आम का सीजन चला गया अब इस सीजन के लास्ट आम है देख सकते हैं तो यह आम हमारे हुए थे दसरी आम है ये तो इस सीजन के लास्ट आम है का देख दोस्तों ये मेरी जेठानी जी की बेटी है तो क्या नाम है अपका गरीमा विस्त कौन सी ग्लासे बढ़ते हो अब ठाथ और कौन सी स्कूल हो जाते हूं जूनिवर्सल का अबनेट स्कूल दरहात तो चाची की वीडियो के लिए कुछ बोलेगी ब्लॉक के लिए क्या कमेंट करना क्या करना से ओके तो चलो ठीकी इसने भी बोल दिया मेरे बारे में तो दोस्तों अगर आपको भी वीडियो पसंद आईगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना हमारी चैनल को ठीक है तो दोस्तों अभी मैं अपने जठानी की बेटी को पढ़ा रही तो देखे आप यह देखिए तो सरांस अपने स्कूल का काम कर रहा है अभी एलकेजी में है यह द्वारा हाट में पढ़ता है यूनिवर्सल कॉन्वेंट में तो देखे यह तो दोस्तों यह खीरे मगा रखे हैं हमने कखडी तो यह पापा ने मगा रखे हैं हमारे तो होन जखे हैं कई से मगा रखे पापा ने यह देख सकते हैं आप दोस्तों एक वीडियो को इधरी आइंड करते हैं मिलते हैं नेक्स ब्लोग में ने वीडियो के सांद तब तक के इस दोपी आखा, दोख दो ये अपार है। मेरे चैनल को लाइक, एक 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 कमेंट ये बीजियोटाइब आजिए है।